MG Motors ने भारतीय बाजार के कॉम्पैक्ट SUV segment में हाल ही में एंट्री की है। MG Astor की शुरुआती एक्स शोरूम कीमत 9,78,000 रुपये से लेकर 16,78,000 रुपये तक रखी गई है। एस्टर को स्टाइल, सुपर, स्मार्ट और शार्प इन 4 वेरिएंट्स में लॉन्च किया गया है। वहीं इसमें 5 कलर ऑप्शंस भी मिलते हैं: speed orange, aurora silver, glade rage, candy white और स्टेरी ब्लैक। एस्टर की लोकप्रियता का अंदाजा इसी बात से लगा सकते हैं कि 21 अक्टूबर को बुकिंग शुरू होने के महज 20 मिनट के अंदर 5000 बुकिंग्स मिल गई। इन गाड़ियों की डिलीवरी इसी साल होगी, जो 1 नवंबर से शुरू होगी। ये इस सेगमेंट की पहली कार है जिसमें पर्सनल AI यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस असिस्टेंट इनेबल्ड और ऑटोनोमस लेवल 2 तकनीक का फीचर मिलेगा। अगर आप MG Astor book कराने की सोच रहे हैं तो मैं आपको इस वीडियो में एस्टर की खासियतों और कमियों के बारे में बताने वाला हूं। बाकी फैसला आपके हाथ में है। दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मितेश और चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात की जाए इसकी अच्छाई के बारे में। MG Astor में कई ऐसे फीचर्स दिए गए हैं जो इस सेगमेंट की कारों में नहीं आते, जैसे पर्सनल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का फीचर। डैशबोर्ड पर बात करने वाला एक रोबोट दिया गया है जो हाव भाव के साथ आपसे बात करता है। ये न केवल आपको जोक सुना सकता है बल्कि खबरें और विकीपीडिया से जानकारी भी दे सकता है। इसके टॉप वेरिएंट में आई स्मार्ट टेक्नोलॉजी का फीचर भी मिलता है जिसमें 80 कनेक्टेड कार फीचर्स दिए गए हैं। एस्टर में ऑटोनोमस लेवल 2 सिस्टम मिलता है जिसमें 14 ऑटोनोमस फीचर दिए गए हैं। फ्रंट के अलावा पिछले बम्पर के अंदर दोनों साइड रडार फिट किए गए हैं। MG Astor के फ्रंट और रियर दोनों में डिस्क ब्रेक दिए गए हैं। साथ ही सेफ्टी के लिए 6 airbags, ISOFIX mounts, ESP, TPMS, traction control, hill descent control का फीचर भी मिलता है। इसमें हीटेड ORVMs के साथ बड़ी पैनोरामिक सनरूफ मिलती है जो केवल क्रेटा के टॉप वेरिएंट में ही आती है। एस्टर का इंटीरियर आपको पूरी तरह प्रीमियम फीलिंग वाला मिलेगा। आर्टिफिशियल लेदर से बने इंटीरियर में डुअल टोन सेंगरिया रेड थीम शानदार है। डैशबोर्ड पर ज़्यादा से ज़्यादा सॉफ्ट टच मटेरियल का इस्तेमाल किया गया है। इसमें 1.3 लीटर पेट्रोल टर्बो इंजन मिलता है जो सबसे दमदार 140 PS की पावर और 220 Nm का टॉर्क जनरेट करता है। इस इंजन के साथ 6 speed torque converter automatic transmission भी मिलता है। अब बात कर लेते हैं इसकी कमियों के बारे में। सबसे पहली बात इसके लुक की, तो इसका लुक काफ़ी आकर्षक है, लेकिन दिखने में यह किसी क्रॉसओवर SUV की तरह लगती है। इसे देखकर निसान किक्स की याद आती है, जबकि क्रेटा और सेल्टोस काफ़ी मॉडर्न और फ्रेश लुक देती है। मिड साइज SUV segment में एस्टर की डायमेंशन बाकी कारों से तो ज़्यादा है, लेकिन इसका व्हील बेस काफ़ी कम है।
इसका व्हील बेस 2585 मिलीमीटर, जो क्रेटा और सेल्टोस से भी कम है, जिससे इसमें लेग रूम की कमी खलती है। हालांकि 3 लोग आसानी से बैठ जाते हैं, लेकिन बीच वाले के लिए लेग स्पेस थोड़ा कम मिलता है। टर्बो इंजन केवल टॉप वेरिएंट्स स्मार्ट और शार्प वेरिएंट में ही दिया गया है, जिसकी एक्स शोरूम कीमत 15,88,000 से लेकर 17,38,000 रुपये तक है। इसके अलावा इसमें टर्बो इंजन के साथ 6 स्पीड ऑटोमेटिक टॉर्क कन्वर्टर का फीचर मिलता है, जबकि क्रेटा और सेल्टोस में ड्यूअल क्लच ट्रांसमिशन DCT का भी फीचर आता है। MG Astor में 3 स्टीयरिंग मोड्स अर्बन, नॉर्मल और डायनामिक मिलते हैं, लेकिन फन टू ड्राइव के लिए ड्राइव मोड्स नहीं दिए गए हैं। इसके लोअर वेरिएंट्स स्टाइल और सुपर में रियर पार्सल सेल्फ, ड्राइवर और को ड्राइवर के लिए वैनिटी मिरर और आगे पीछे की सीटों के बीच वाली सीटों में हेड रेस्ट्स नहीं मिलता है। नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन के साथ 48 लीटर की कैपेसिटी वाला फ्यूल टैंक, जबकि टर्बो ट्रिम में 45 लीटर की कैपेसिटी वाला फ्यूल टैंक मिलता है। ऑटो डिमिंग IRVM का फीचर नहीं आता है, जबकि क्रेटा और सेल्टोस में यह फीचर भी मिलता है। इतनी महंगी मिड साइज SUV होने के बाद भी इसमें वेंटिलेटेड सीट्स का ऑप्शन नहीं दिया गया है, जबकि क्रेटा और सेल्टोस का यह फीचर भी काफ़ी लोकप्रिय है। एस्टर में वायरलेस चार्जिंग की सुविधा भी नहीं है, जो कि सेगमेंट में मौजूद दूसरी गाड़ियों में मिल रही है। MG Astor के टर्बो पेट्रोल वेरिएंट में पैडल शिफ्टर्स नहीं मिलते, जबकि Hyundai Creta और Kia Seltos के टर्बो पेट्रोल इंजन में पैडल शिफ्ट्स मिलते हैं। अब बात कि अगर आपको एस्टर खरीदनी है तो आप कौन सा वेरिएंट ले सकते हैं। जिन कस्टमर्स का बजट थोड़ा कम है वे स्मार्ट वेरिएंट खरीद सकते हैं। इसमें कई फीचर्स दिए गए हैं, जैसे पर्सनल AI का फीचर तो दिया ही गया है, साथ ही auto headlamps, cruise control, heated ORVMs, tyre pressure monitoring system और डिजिटल कार की ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी मिलती है। हालांकि इसमें पैनोरामिक सनरूफ नहीं आता है, लेकिन 2 इंजन ऑप्शंस मिलते हैं। इसकी एक्स शोरूम कीमत 12,98,000 से लेकर 15,88,000 रुपये तक आ जाती है। वहीं जो कस्टमर्स फीचर लोडेड वेरिएंट देख रहे हैं वो हाल ही में लॉन्च हुए शार्प ऑप्शनल वेरिएंट को खरीद सकते हैं। इसमें एडास के साथ लेवल 2 ऑटोनोमस टेक्नोलॉजी मिलती है, जिसमें adaptive cruise control, forward collision warning, automatic emergency braking, speed assist, lane keep assist और लेन डिपार्चर प्रिवेंशन जैसे फीचर्स मिलते हैं। इसकी एक्स शोरूम कीमत 17,38,000 रुपये है। अब बात कर लेते हैं वारंटी और AMC की, यानी कि annual maintenance contract. MG Motors India Astor पर स्टैंडर्ड 3+3+3 वारंटी पैकेज दे रही है। इसमें अनलिमिटेड किलोमीटर के लिए 3 साल की वारंटी, 3 साल की रोड साइड असिस्टेंट और 3 लेबर फ्री पीरियोडिक सर्विस शामिल है।
कंपनी एक वार्षिक मेंटेनेंस पैकेज की भी पेशकश कर रही है जो करीब 16,000 रुपये से शुरू होती है। एस्टर पर बाय बैक प्रोग्राम भी ऑफर किया जा रहा है। इसके तहत कार ऑनर नियम और शर्तों के आधार पर कार को वापस बेचते समय कार की कीमत की 60% एक्स शोरूम कीमत की उम्मीद कर सकता है। माई MG shield programme के साथ कस्टमर वारंटी एक्सटेंशन और प्रोटेक्ट प्लान के साथ अपने ऑनरशिप पैकेज को पर्सनलाइज भी कर सकते हैं। मुझे आशा है ये वीडियो को इतने तक देखने के बाद आपके मन में एस्टर को लेकर जो भी सवाल थे उसके जवाब आपको मिल गए हैं। मैंने इस वीडियो में एस्टर के बारे में कमियां और खासियतों के बारे में पूरी जानकारी बताने की कोशिश की है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि आगे और भी बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियोस आने वाले हैं। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलता हूं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।